रामपुर और आजमगड में समाजवादी पार्टी को मिली हार के बाद अखलेश यादव कई निताओं के निशाने पर आ गए हैं। ओम्प्रकाश राजभर से लेकर मुलैम सिंग यादव के समधी तक अखलेश पर निशाना साध रहे हैं। जहां ओम्प्रकाश राजभर ने अखलेश को एसी कमरों से बाहर आने की नसीहत दी है वहीं मुलैम सिंग के समधी और बीजेपी नेता हरियोम यादव ने अखलेश पर निशाना साधते हुए कहा है। पार्टी समाप्त हो जाएगी। उन्होंने यहां तक बोल दिया कि 2024 लोकसभा चुनाव में एक भी प्रत्याशी जीत कर सदन में नहीं पहुंचेगा। सपा पार्टी में पहले नेताजी के साथ गलत हुआ फिर शेपाल सिंग यादव की अवहिलना हुई अब धरमेंद्र यादव की राजनीती खत्म की गई। विधान सबाचुनाव 2027 में इस पार्टी का कोई नाम नहीं लेगा। इसे सकुनी ने नश्ट कर दिया। अखलेश यादव ने शकुनी की शेह पर परिवार खत्म कर दिया। किया और धरविंद्र को भी खत्म करा दिया है। आज हम गड़की जाके। परिवार खत्म किया, अखलेश जी ने, समाझ खत्म किया। और पार्टी खत्म की। ये तीनों चीज़ें एक सकुनी की सह पर अकलेश ने खत्म कर दिया। समाज बादी पार्टी का नाम लेने वाला कोई दीश में एक सिंगल सी समाजबादी पार्टी इस प्रदेश में नहीं जीतागी और इस देशमें मोधी जी का प्रदेश में होगी का झणदा फिर रहराएगा 24 में अब आगे क्या इस्तिती रहेगी वैसे आगे हमने बताते हैं समाजबादी पार्टी खत्म लडाई में भी नहीं रहेगी समाजबादी पार्टी कहीं भी मुसल्मान टोटली जाएगा कांग्रेस में इस देश का और यादब भगएगा अपनी जान बचाने के लिए भारती द ली जाएगी समाजबादी पार्टी हमेशा के लिए खतम होने जा रहेगी हरियों में यादव सपा की स्थापना काल से जुड़े निता हैं पहली बार साल 2022 में वो शीकोहावाद विधानसबासीट से चुनाव जीते थे इसके बाद 2012 है और 2017 में सिरसा गंच विधानसबासी सेवार ने पूरी ताकत लगा कर हरियों म्यादव को पराजय दिलाई बतादें कि हरियों म्यादव मुलैम सिंग यादव के समधी हैं सपा सरक्षक के बतीजे स्वरगिये रनवीर सिंग की शादी हरियों म्यादव की बतीजी मिर्दुला यादव के साथ हुई थी मिर्दु आने में आ गए हैं देखना होगा कि आने वाले लोकसुबा चुनाव तक अखलेश यादव के नेताओं को कैसे समाल कर रखते हैं पंजाब केसरी टीवी के लिफ विरोजबाद से अर्शाद अलीक रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब् करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद